नमस्कार मैं पंकजी आदब सब आगे साइंस का तमासा देखने थोड़ी दिर में कोश्चन से बाहर आएंगे आपको समझ में नहीं आएगा और कोगे चल लगा गाना यूटूब पे तु लगावे लूजवली पिस्टिक ही लेला आरा डिस्टिक लेगिन चिंता मत कीजे व NCRD क्लास 10 साइंस का ध्याय एक जिसका नाम है राशाइनिक अभी किर्याएं एवं समी करन इसका हम वन सट वीडियो लाएं हैं मतलब एक ही वीडियो में सब का यानि पूरा निचोर लेकर के आ गये कहीं आपको भटकने की जरूरत नहीं है यह ध्याय खतम करने के साथ साथ हम क्या करने वाले हैं तो पेज के जो प्रश्ण है उसको भी हम कंपलीट करने वाले हैं एकदम राप्ची के स्टाइल में ठीक है तो आईए एक ही चीज लेते हैं और बढ़िया से समझते हैं समझने से पहले मैं आपको बता दू कि इस अध्याय में हम पेज की प्रश्ण तो करा ही देंगे अब भ्यास की प्रश्ण जो बच जाते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से आप लोग जा करके देख सकते हैं ठीक है उसमें डाला हुए मैंने बना दिया है मिरवाई तो देख लेना जा करके ठीक है तो चले स्टार्ट करते हैं यह क् अगर कुछ लीखेंगे अगर आपको ओनलाइन टेस्ट देना है क्या प्रतेक सब्षक का ओनलाइन यदि आपको टेस्ट देना है तो गूगल में सर्ज करना सर पंकज इस्टडी सेंटर पंकज स्टडी सेंटर डॉट कॉम ठीक है गूगल में सर्ज कर लेना वहां पड़ते एक सब्जेक्ट का आप ओनलाइन टेस्ट दे सकते हैं ठीक है अगर आपको पीडियफ लेना है है ना यदि आपको मैं जो पढ़ाता हूं उसका नोट्स चाहिए तो इस नंबर पे मैसेज करना पचासी पचासी कीसी लिख दी दर तरीके पचासी एक्यासी असी 2929 इस नंबर पे वाट्सअप मैसेज करना और कहना कि हमें पंकस सरकाह कोर्स लेना है हमारा जो बंदा बैठा हुआ है वहां पे आपको रिपलाई दे देंगे ठीक है आप से 2999 पहला टॉपिक है कि आखिर हम राशायनिक अभीकिरिया हम कहते किसे हैं ठीक है यहां पे देखे क्या लिखा हुआ है लिखा गया कि राशायनिक अभीकिरिया वे पदार्थ हैं जिन में दो या दो से अधिक पदार्थ मिल करके नए गुंधर्म वाले नए पदार्थ का नि ठोस है तो चावल ले लेना और जल लेना ठीक है कुकर में डाल देना उसको जब हीट करोगे ताप दोगे तो क्या होता है नया गुंधर्म बला पदार्थ बन जाता है यानि दो पदार्थ को मैंने मिलाया है ना दो चीज को मैंने मिलाया जल को मिलाया और पानी को मिलाया मतल को उसमा दिया तो नए गुंधर माले पदार्थ बन गए क्या बन गए भात बन गया समझ रहना तो यह रशाइनी कभी कि रिया कि उदारन ठेट भासा में इसे समझो लेकिन थोड़ा सा के मैंने क्या की हाइड्रोजन गैस लिया और और अक्सीजन गैस लिया llegó के मिला करके है न क्या बनता है है यानी जल बन जाता है क्या बन जाता जल यानी दो प disp जो अलक गुंधर बाले हैं है ना और इन दोनों को मिलाने से नए curtains radic इसे मिलने के बाद है जल का निर्मान होता है तो आप कहेंगे हाईड्रोजन और oxygen सोपलिजन गैस मिलने से जल का निर्मान होता है जिसका सुतर होता है ही यह आपने समझ लिया डूसरा उदारण मैगनीसियम है मैगनीसियम क्या सॉलिड है यह सब लगा है यह सब अवस्था को दर साता है कि यह किस फॉर्म में हैं solid है gas है gas के लिए G लगाते हैं solid के लिए S लगाते हैं aqueous के लिए AQ लगाते हैं लिक्विड के लिए L लगाते हैं तो यह जो bracket में S लगा है G लगा है S लगा यह सब अवस्था को दर्सार है है जी कि magnesium solid है तो magnesium को oxygen की उपस्थिती में जलाया जाता है तो magnesium oxide मिलता है यहीं magnesium का दहन करता है है ना तो magnesium oxygen से मिलने के बाद क्या magnesium oxide का निर्मान हुआ है ना तो यह रहसाइनी कभी किरिया के उदाहरन हो गए कोई दिक्कत नहीं दिक्कत अब देखिए notes मैंने लिखा यहां पर कुछ point कि रहसाइनी कभी किरिया को भौतिक विदियों से पलट नहीं कर सकते हैं मतलब रहसाइनी कभी किरिया होता है अपुना जैसे की चावल ले लिए है ना पानी ले लिए हीट कर दिये उसको तो भाद बना अब भाद कभ पुना हम चावल नही बना सकते हैं है ना इस बात को ध्यानकना तो वहीं लिखाए कि रहसाइनी कभी किरिया को भौतिक विदियों से पलट नहीं कर सकते हैं कौन-कौन जैसे कि वास्पी करन हो गया उर्ध पातन हो गया उपकेंद्री करन हो गया इन वीदियों से हम पुना जैसा है वैसाम नहीं ला सकते हैं, है ना, तो यह आपने समझ लिया, next, रासाइनी कभी किर्या के उदाहरन, क्या-क्या है, वो हमें, यहां पर देख लो, भोजन का पकना, ये भी एक रासाइनी कभी किर्या के उदाहरन है, है ना, स्वशन, ये भी एक रासाइनी कभी किर्या के उदाहरन है, जैसे मैगनीसियम रीवन को मैगनीसियम रीवन क्या होता है मैगनीसियम रीवन को वायू की उपस्तिती में है ना यानि ऑक्सीजन की उपस्तिती में जब हम जलाते हैं तो मैगनीसियम ऑक्साइड मैगनीसियम ऑक्साइड का बनना यह भी क्या होता है रहसायनी कभी कि रहा कि जैसे पीछे वाले पेज़ पर मैंने आपको बताया था कि मैगनीसियम को ऑक्सिजिएन की उपस्तिती में जब हम जलाते हैं तो मैगनीसियम ऑक्साइड का बना वही बात यहां पर लिखा गया है कि मैगनीसियम रिवन को वायू में जलाने पर मैगनीसियम ऑक्साइड का बना यह आपने समझास नहीं नगेक्स नेक्स्ट कहता है कि याँनी कभीक्रिया के दोरान होने वाले परिवर्थन जब रासाइनी, कभीक्रियां होती है तो two six क्याख्या लक्षन आते हैं उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं तो रहसायनी का विक्रिया जब होती है तो अवस्था में भी परिवर्तन होता है है ना क्या होता है अवस्था में परिवर्तन हो जाता है ठोस से हो सकता है लिक्वीड बन जाए लिक्वीड से गैस बन जाए तो यह अवस्था में पर अलिवरतन होता है जब में लिखा अभीकारक और यह उत्पाद इसको समझने के लिए यहां पर समझी जैसे की मैगनीशियम मैगनीशियम को अक्सिजन को उपस्तिति में जला जाता तो मैगनिसम ऑक्साइड बनता है यहां पर गौर कीजिए यह हमारे पास इस साइड जो होते हैं इसको हम अभीकारक कहते हैं क्या बोलते हैं सर इसको तो इसको हम बोलते हैं अभीकारक तो ये हमारे पास अभिकारक हो गया और ये हमारे पास ये क्या है उत्पाद है उत्पाद है ना तो अभिकारक किसे कहते है जो रासाइनिक अभिकिरिया में भाग लेता है उसे अभिकारक कहते है और रासाइनिक अभिकिरिया में भाग लेने के फलसरूप जो बनता है उसे हम उत्पाद कहते हैं, डिफिनेशन के लिए यहां पे समझो, कि अभीकारक आखिर हम कहते किसे हैं, तो अभीकारक वैसे पदारत को कहते हैं, जो रसाइनी कभीकिरिया में भाग लेते हैं, जैसे मैगनीसियम और ऑक्सीजन, यह रसाइनी कभीकिरिया में भाग लेते हैं, तो इ अभिकारक मिला और बनने के बाद एक नया पदार्थ बना मेगनिसमक्साइड तो अभिकारक को से मिलकर के जो बना पदार्थ उसे हम उत्पाद कहते हैं तो आपने अभिकारक और उत्पाद को बहतरी न तरीके से समझ लिया अभिकारक को अभिकर्मक भी कहते हैं इस बात को ठीक है नेक्स्ट हलो हलो तो नेक्स्ट हमारे पास है रासाइनिक समीकरन सर तो हम रासाइनिक समीकरन को बढ़िया से समझेंगे रासाइनिक समीकरन हम किसे कहते हैं देखिए रासाइनिक अभिकिरिया यहां पर क्या लिखा मैंने कि रासाइनिक अभिकिरिया को रासाइनिक समीकरन द्वारा निरूपित किया जाता है रासाइनिक अभिकिरिया को रासाइनिक समीकरन द्वारा निरूपित किया जाता है जैसे यह रासाइनिक के प्रतीक यानि सुत्र का इस्तेमाल किया जाता है जैसे मेगनिसियम का सुत्र क्या होता है है न संकेत क्या होता है एमजी होता है तो एमजी लगा दिया गया वही बात है कि प्रतीक यानि सुत्र का इस्तेमाल किया जाता है मेगनिसियम का देखिए एमजी सुत्र लगा हुआ कि ना ना यहां पर सुत्र इस्तेमाल किया जाता है तो उस आवस्था को भी दरस आ जाता है यानि वह किस फॉर्म में है है ठोस है dev Arab है गैस है यह जल यह विलियन है तो उस अवस्था को भी दर्स आ जाथा तो याद रखना यदि कोई ठोस है तो उसके लिए एस लगाते हैं यहाट सॉलीड हैना सॉबीड के लिए एस लगाते में उसके लिए लगाते हैं लिक्वीड गैस के फॉर्म में है तो जी लगाते हैं और जलिये विलियन के फॉर्म में है तो एक यू लगाते हैं एक वर्ष ठीक है इस बात को ध्यान रखना तो यहां पर देख सकते हैं मैगनीसियम डीवन का वाई ऑक्सीजन में दहन करने कर मै मैगनिसियम औक्साइड का बन आप देखो मैगनिसियम क्या होता है सॉलिड उसके लिए एस लगा है और ओटू यह ऑक्सीजन क्या होता है गैस के फॉर्म में होता है तो जी लगा है मैगनिसियम औक्साइड सॉलिड होता है इसके लिए इस लगा हुआ है क्लियर कोई इकत नह सुत्र है है मतलब दिये गया है कंकाली समीकरन किसे कहते हैं जो संतुलित नहीं रहता है उसे कंकाली समीकरन कहते हैं जब संतुलित हो जाता है तो संतुलित समीकरन हो जाते हैं ठीकर तो यह सब कंकाली समी का अंदिये गया है इसको हम बाइलेंस करेंगे यानि संतुलित करेंगे तो आए पहला प्रश्न यह हमारे पास है कि यह ना अटरिक एसीड है है राएचनो 3 एक कैलसियम हाइड्रोकसाइड है उदर कैलसियम नाटरिट है और उधर जल है इसको हो संतुलित करना है तो संतुलित करने के दारान ये इतना याद रखना कि अभिकारक और उत्पाद इस साइड क्या होते हैं मेरे भाई अभिकारक होते हैं अभिकारक अभिकारक होते हैं और इस साइड उत्पाद होते हैं तो याद रखना अभिकारक में जितने भी हमारे पास तत्तो दिये गए हैं तो तत्तो की परमानु से जितनी होगी उतनी ही इधर भी होना चाहिए यानि इस साइड किसी भी तत्तो के परमानु करमांग जितना होगा उतन ही उत्पाद में ही होना चाहिए दोनों बराबर होने चाहिए तब जाके वह बाइलेंस होता है यहां क्या है अकेला है तो इसको देखो एक अदम राप्ची किस्टाल में मैं समझाओंगा जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे आपको करना है हाइड्रोजन तो यहां पे हाइड्रोजन क्या है अकेला है स्वतंत्र इसके लिए हम एक लिखते हैं यह मैंने एक लिख दिया नाइट्रोजन यह भी हमारा अकेला है तो इसके लिए हम एक लिख देंगे हमने लिख दिया है ना कोई दिक्कत नहीं दिक्कत ऑक्सीजन ऑक्सी यह एक ग्रूप का है तो हम एक ग्रूप में जाने देंगे मैंने एक ग्रूप में जाने दिया को दिक्कत नहीं दिक्कत ग्रूप कब चंज होता है पलस के बाद ग्रूप चंज हो जाता है यह अलग ग्रूप का अलग ग्रूप मैंने कर दिया अब देखो यहां पर कैल्सियम है, calcium क्या है, यह अकेला है, तो इसके लिए एक डाल दिया, अब देखो, oxygen और hydrogen यहाँ पे कितने हैं, तो याद रखना, यह oxygen है, देखो, इसमें देखे, एक से दो में गुना करेंगे, तो दो, oxygen की संख्या दो है, एक से यहाँ दो में गुना करेंगे, तो दो होगा, यानि hydrogen की भी संख्या दो है, यहाँ पे, को दिक्कत, नहीं दिक्कत, तो यह मैंने लिख दिया, hydrogen की संख्या दो, है ना, तो यह हमारा के लिए यह समझ म में आए कि नहीं ये सब सम्झों कैसे दो हो गया काल्सियम तो अकेला था ये ब्रेकेट के बाहर था इसलिए अकेला लेकिन ये साथ में था 2 लगा हुआरा तो एक से दो में मल्टिप्लाइ करेंगे दो एक से दो में मल्टिक démocrate करेंगे दो तो यह है दो जयाएगे तो यहापने सममझ लिए अब इससाइट देखते उत्पाद कोत तरफ कल्सियम यहाँ पर क्या है क्ल्सियम क्ला है इसके लिए लगाएंगे आपको नैट्रोजन अपके सबज़! हमारे पास हो जाएंगे 2 अब यहां देखो ओ हमारे पास है ओ ऑक्सीजन है ना तो 3 से 2 में multiply करेंगे तो 3 दूना हमारे पास हो जाएंगे 6 है ना 3 से 2 में गुना करेंगे तो 3 दूना 6 हो जाएगा तो अक्सिजन भी हमारे पास है यए ग्रूप का एक ग्रूप में बाट देंगे अब जल हमारे पास है एक तू Arug मैंने क्या किया सब किलिए हां कि लिए अब है तो मेरे भाई देखो यहां पर हैड्रोजर अकेला है और यहां हईड्रोजर यहां थो है तो यहां पर है हुर सकते हैं इसमां करते क्या चल्ड 865 एक कर देदे अब गौना करेंगे तो तो हमारे पाष कितना हो जाएंगे यह 2 हो जाएंगे 2 से 3 वो गुना करेंगे तो 6 हो जाएंगे अब दो debating है तो यहां भी हाइडोजिन 2 हो गया क्लियर नाइटकेशन campa Jadi you have it छे है तो यहां भी ऑक्सिजन छे है अब देखे कैल्सिन यहां पर एक है तो कैल्सिन यहां पर एक है अब लो भाई यहां पर ऑक्सिजन दो है और यहां पर ऑक्सिजन एक के वह है तो इसमें हम दो से multiply कर देंगे, तो 2 से multiply कर देंगे, तो सब में गुना करेंगे, तो 2 से 2 में गुना करेंगे, तो कितना होगा सर, ये 4 हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, चार हो जाएंगे, तो हम लिगे देते हैं सर, 4, हो गए रे भाई चार हो गए तो देखते हैं देखो हाइड्रोजन दो यहां है और हाइड्रोजन दो यहां भी यह तो दो और दो चार हो गया तो इसाइड हाइड्रोजन चार है मतलब बराबर है क्या बराबर है यह सब अलग गुरूप है यह अलग गुरूप है दोनों में एकसिजन 2 है तो 6 2 8 हो गले अब इसमें 6 8 है तो ऑ distribute नहीं है तो सब कुछ यहां पे बराबर है कोई प्रकार का दिकत नहीं है तो सब बाद H2O यानि जल में 2 से multiply किये हैं तो 2 यहाँ पे लिख देना, यह हो गया balance, ठीक है, यह संतुलित हो गया, अब कोई दिक्कत, नहीं दिक्कत, तो आपने बेहतरीन तरीके से यहाँ पे समझ लिया, अब क्या करेंगे सर, आगे बढ़ते हैं, next question, यह हमारे पास दूसरा प् तो एक side हमारे पास sodium hydroxide है, और sulfuric aml है, और इस side sodium sulfate है, और H2O यानि जल है, दोनों में हमें क्या करना है, balance करना है, तो परतेक तत्तों के प्रमानु करमांक बराबर होने चाहिए दोनों तरफ, देखते हैं, पहले देखो, sodium, यहाँ पे sodium कितना है, अकेला है, तो यहाँ पे एक हो जाएंगे, hydrogen यहाँ पे कितना है, अकेला है, तो इसके लिए हमारे पास एक हो जाएंगे, यह एक ग्रूप का है, तो एक ग्रूप में बाट दो, ठीक है, हमने एक ग्रूप में बाट दिया, अब कोई दिक्कत, नहीं दिक्कत, H2SO4 है यहाँ पे, है ना, अब इसमें यहाँ पे, अब यहाँ से हम क्या कर सकते है, यह सोडियम सलफएट है, अब देखो, यहाँ जाएंगे, sodium sodium हमारे पास 2 है, sulfur यहाँ पे क्या है? अकेला है oxygen यहाँ पे क्या है? 4 है यह एक group का है तो एक group का हमने बाट दिया कोई दिक्कत? नहीं दिक्कत मेरे भाई यहाँ पे आ गया, अब plus called group change रहे, यहाँ पे जल है hydrogen कितने है? 2 oxygen कितने है sir यहाँ पे अकेला है, तो एक group का है तो एक group का, अब दोनों देखो यह बराबर है या नहीं? तो चलिये हम क्या करते हैं? बराबर कर देते हैं सब को sodium अकेला, तो sodium यहाँ पे 2 है तो इसमें क्या करो? 2 से multiply कर दो clear? तो हम 2 से multiply किये तो 2 से I adjust, 2 हो जाएगा तो इसमें भी गुणा करेंगे 2 से 15 में गुणा करेंगे तो यहाँ पे 2 हो जाएँगे clear? अब द देखो दो से 1 में गुणा करेंगे तो यहां भी 2 हो जाएँगे okay, मैंने गुणा करनेका, sodium दो? तो सोडियम दो तो सोडियम दो ऑक्सिजन यहां पे दो है और यहां भी ऑक्सिजन दो है लेकिन गौर करो यहां ऑक्सिजन दो है और नीचे भी ऑक्सिजन चार है तो ऑक्सिजन दो ऑक्सिजन चार जाल दो छे यानि ऑक्सिजन हुआ छे इस साइर देखते हैं ऑक्सिजन छे है क नीचे भी देखो हाइड्रोजन है क्या है हाँ है हाइड्रोजन दो और हाइड्रोजन दो दो कितना हुआ चार तो यहां भी हाइड्रोजन चार यह बराबर है सर तो ऑक्सिजन भी बराबर हाइड्रोजन भी बराबर और सोडियम भी बराबर अब सलफर देख लेते हैं सलफर यहां पर एक है यहां भी सलफर एक है तो सलफर भी यहां पर बराबर है तो सब कुछ यहां पर बराबर हो गया यह नहीं संतुलित हो गया जब संतुलित हो गया तो हम क्या करें जिसमें सा मल्टिप्लाई कि इसना कर दो इसमें हमने क्या किया है दो से लिख देंगे में कितना से लिझे है से अब ये हमारे पास सं तूलित हो गए बैलेन्स KLEAR ये आपने समझ रिया आगे बढ़ते हैं यह यह कोस्ञिंअ आप गोजर आ रहा होगा कि यह पहले से संतुलित है जैसे हैं सोडियम अकेला है तो यहां भी सोडियम अकेला है बालेंस संतुलित है ऐहां मतलब यहां बराबर है एजी यानि चांदी बोले तो सिल्वर, सिल्वर यहां अकेला है, यहां भी सिल्वर अकेला है, बडबर है, ठीक है, एनो थिरी, देखो यहां पर नाइट्रोजन एक है कह सकते हो, तो यहां भी नाइट्रोजन अकेला है, ठीक है, ऑक्सिजन तीन है, तो यह बराबर है, पहले है यहां बैरियम सल्फेड है और हाइड्रो क्लोरी कमल है इसको संतुलित करना है कैसे करेंगे तो बैरियम की संख्या बैरियम कितने है अकेला है तो एक लिख दो क्लोरिन कितने है सर क्लोरिन यहां पे दो है तो यहां पे दो लिख दो यह एक ग्रूप का तो यह हमारे पास ए सलफर यहाँ पर अकेला है तो एक लिख देंगे है ना ओक्सीजन कितने है सर यहाँ पर चार है तो यहाँ पर चार लिख देंगे है ना यह आपने देख लिया ओके अब यहां से क्या करेंगे सर यह एक गुरूप का है अब इस साइड हमारे पास अलग गुरूप का है देखो बेरियम कितना है सर यहां पर अकेला सलफर कितना अकेला ओक्सिजन कितना चार अकेला अकेला खाएगा केला बाद में खाएंगे अभी भूक नहीं लगा हुआ है हाइड्रो क्लोरी काम में देखिया हाइड्रोजन कितना अकेला क्लोरीन कितना अकेला है न लो भाई यह आपने देख लिए आप बराबर करो बैरियम एक यहां भी बैरियम एक क्लोरीन यहां दो है यहां क्लोरीन एक है गुना कर दो दो से मल्टिप यहां तक बराबर क्लोरिन दो तक बराबर हो गया हना बेरियम भी बराबर है हाइड्रोजन दो है यहां भी हाइड्रोजन दो हो गया बराबर है सलफर एक है यहां भी सलफर एक बराबर है लेकिन यहां पर ऑक्सिजन चार है यहां भी तो ऑक्सिजन चार है यह भी बराबर है सब कुछ हमारे पास बराबर आ गया जब हम इसमें HCL में 2 से मल्टिप्लाई कर दिये कितने से गुना किये थे सर दो से मल्टिप्लाई किये 2 रख दो ये हो गया संतुलित क्लियर तो आपने इसको बैहतरीन तरीके से सर समझ लिया जब समझ लिया हैं तो थोड़ा पानी पी लेते हैं अब तो वो का बाद आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ें चलो भाई आगे बढ़ते हैं क Tout आप बात आती है राशानिक समय करन को संतुलित हमने किया था तो लेकिन सांड़न कि संतुलित करना क्यों आवस्य यह पूछा जारे देखो उत्तर मैंने लिखा या New answer मैंने उत्पाद होता है तो परतेक पदार्थों कि परमानों की संख्या बराबर होनी चाहिए रसाइनिक्स समी करन जब संतुलित करते हैं तो उसमें क्या होनी परतेक परमानों की संख्या बराबर होनी चाहिए तो जब बराबर होनी चाहिए तो इससे हमें क्या निश्कर्स निकला इसलिए हम इसको संतुलित कर देते हैं नेक्स्ट रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार अगर आपसे कोई पूछे तो क्या कहेंगे तो रासायनिक अभिक्रिया यहां पर देख सकते हैं पांच प्रकार क्यों होते हैं पहला संयोजन अभिक्रिया दूसरा अभियोजन अभिक्रि सभिधिया कंद्धा और भी केदर होने रहील किसे हैं उब दोकल के में नुद रहे होतЙ थियुकर्ण कि भी꼃 को सब्सक्राइब क्यांगे आगे बरता है यहां पर देखो आगे में बता देता हैं नुद है嘛, स्वे शजंपुलर, भीयोजनी के वह बोल रहा dhe, है न, संयोजनी, संयोजनandır भी धे व किरिया, हम कहते हैं है, न, संयोजनी अभी किरिया गया किसे समज़ें कि दोacyjाद के मिल कर कि एकल उत्पाद का निर्मान कर तो उसे संयोजन अभिकरिया कहते हैं के लिए तो यहां पर देखो संयोजन अभिकरिया हम किसे कहते हैं मैंने लिखा कि इस अभिकरिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का निर्मान कर दे उसे हम संयोजन अभिकरिया कहते हैं उदाहरन के लिए जैसे कोईले का दहन यहां पे देख सकते हैं हैना कारवन है और ऑक्सिजन है तो कारवन कारवन को यानि को ऑक्सिजन को पस्ति में जलाते हैं तो कारवन डियाकसाइड निकलता है है तो यहां पे देखो दो या दो से अधिक अभिकारक है और यह अभिकारक मिलकर के एकल उत्पाद का निर्मान कर दिया है इसलिए हम इसे कहेंगे संयोजन अभिक्रिया क्लियर वियोजन अभिक्रिया की बात करते हैं तो वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं इसमें क्या होता है एकल वियोजन अभीक्रिया में एकल अभीकारक तूट करके दो या दो से अधिक उत्पाद का निर्मान कर देता है उसे हम क्या कहते हैं तो वियोजन अभीक्रिया कहते हैं ठीक है तो मैंने लिखा क्या एक अभीकारक तूट करके हैं दो या दो से अधिक उत्पाद में बदल जाता है तो उसे ही वियोजन अभी किरिया कहते हैं उदाहरन के लिए यहां पर देख सकते हैं कैल्सियम कारवोनेट है इसको उस्मा की मदद से तोरा गया तो कैल्सियम ऑकसाइड निकला है और कारवन डायकसाइड निकला है यह एस लगा यह सब मजलिया अब वियोजन अभी किरिया के प्रकार होते हैं तीन तीन प्रकार कौन-कौन है एक होता है उस्मिय वियोजन दूसरा होता है विदुत वियोजन और तीसरा हता है प्रकासिय वियोजन हना तो इन तीनों को समझेंगे उस्मिय वियोजन में उस्मा की मदद से तोरा जाता है विदूत विदूत की मदद से तोड़ा जाता है प्रकासिय में प्रकास की मदद से तोड़ा जाता है जैसे यहां पर देख सकते हो उस्मिय अभिक्रिया किसे कहते हैं या उस्मिय वियोजन वही बात है तो उस्मिय अभिक्रिया तो अभिकारक का उस्मा यानि गर्मी द्वारा किया गया वियोजन को ही उस्मिय वियोजन कहते हैं मैंने बोला ना कि अभिकारक को उस्मा की मदसे तोरा जाता है उसे उस्मिय व वियोजन होगा उसे हम कह सकते हैं विद्धुत धारा प्रवाहित होने के कारण होने वाले वियोजन को हम क्या कहते हैं विद्धुत वियोजन कहते हैं जैसे यहां पर हमारे पास देख सकते हैं जल को जल के अंदर अगर विद्धुत धारा प्रवाहित करते हैं तो क्या होता ह hydrogen gas निकलता है or oxygen निकलता है, इस बात को धियान रखना, ठीक है, जल के अंदर जहाँ पानी है, वहाँ पे अगर बिजली देंगे, धारा प्रभाहिद करेंगे, तो क्या क्या निकलेगा मेरे भाई, hydrogen gas और oxygen gas निकलेगा, इस बात को धियान रखना, जल ये दो जो लगा है, ये बालेंस करके रखा, ये दो जो आगे दिया गए, जल का सु्त्र या मत समझ लें है, 2H2 होता है, ये गलत है, ये बालेंस करके रखा heated 2019 hydrogen यहां पर 4 है oxygen यहां पर 2 है है ना तो इधर भी देखो hydrogen 2-2 4 है oxygen यहां पर 2 है simple है ना तो यह आपने clear कर लिया तीसरा हमारे पास क्या है प्रकासी वियोजन हम आखिर कहते किसे हैं तो प्रकासी वियोजन में देखिए सूर्ज के प्रकास की उपस्तिती में होने वाले वियोजन को हम क्या कहते हैं प्रकासी वियोजन कहते हैं इस बात को ध्यान रखना है ना तो यह आपने देख लिया तो जैसे की सिल्वर क्लोराइड है और इसमें क्या है सूर्ज की प्रकास की मदस्त तोरा गया है तो सिल्वर अलग और क्लोरिन अलग हो गया है और इसका प्रकासिय व्योजन का ही हम ब्लेक एंड वाइट फोटोग्राफी में प्रकासिय व्योजन का हम उपियो करते हैं प्रकासिय क्रिया सिल दात्तों को उसके यौगीक से उसको अलग कर दिता है इस कर्दिक लिए पढ़ना होगा गुगल में यूट्वेश 스ani बाइपभगल में रंद है यूट्म पर की सक्रियाता सिरेनी पउनकसर तो उपर मिल जाएगा एकदम ट्रिक से मैंने बता दिया है सक्रियाटा स्रीनि exempt को कैसी याद किया जाता है। ठीक है तो इस अभी किरिया में अधी किरिया सील नत्तों जो होते हैं वह कम किरिया सील नतों को उसके योगीक से विस्थापित कर देता है, विस्थापित का मतलब अलग कर देता है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, फेरस है बोले तो लोहा है, और कॉपर सल्फेट है, जो की एक्वस है और फेरस जो हमारे पास है, वो सॉलिड है, तो यहाँ पर देखिएगा, कि यह जो हमारे पास यह जो लोहा है है ना वह कौपर से ज्यादा किरियासील है है ना ज्यादा किरियासील है इसलिए क्या करेगा कौपर कहे लोहा कहेगा कि रे कौपर तु सलफेट में से हट है ना क्यूंकि यह ज्यादा किरियासील है तक कम किरियासील तो मार पीट करके इस के भगा दिया तो यहां पर विस्थापित हुआ है तो इसे ही विस्थापन अभी किरिया किसे कहते हैं दूइस थापन में दो बार विस्थापित हो जाता है तो यहां पर देखिए इस अभी किरिया में दो बार विस्थापित होता है इसलिए इसे दूइस थापन अभी किरिय हम कहते हैं इस बात को ध्यान रखना ठीक है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं sodium sulphate है और barium chloride है है ना तो एक बार क्या करेगा जैसे sodium sulphate जो है इसी के योगिक से इसको विस्थापित कर देगा barium को तो sodium के जगह जगह पर क्या जाएगा इस बाद क्या लेगा सलफेट के तरफ हैना छो आ जाएगा सलफेट के साथ जूर जाएगा तो still माइब जाएगा ठीक है और इस तरीके से दो बार विस्थापित हुआ है तो दो स्थापन अभिक्रिया कहलाएं अब नेक्ष्ट चलते हैं यहां पे देखें मेरे भाई यहां पे क्या है अप्चयन अभिक्रिया किसे कहते हैं देखो अप्चयन अभिक्रिया और उप्चयन अभिक्रिया दोनों अगर साथ में होता है तो उसे हम रेडाक्स अभिक्रिया कहते हैं तो सबसे पहले आपचयन को समझेंगे और उपचयन को समझेंगे इस बात को ध्यान रगा उपचयन अभी किरिया किसे कहते है तो उपचयन अभी किरिया देखिए पदार्थ में ऑक्सीजन में विर्धी होना या हाइड्रोजन का हरास होना जब ऑक्सीजन की विर्धी होत यह झूलरेगा तो हाइडर्योजन का त्याग होगा और अब आप्चिन अभीकरिया में क्या होता फशियन का हरास होता है आप स्थेज़हिए कि यहां पेकर एधर oxygen इधर जाकर के co2 बनाए carbon dioxide तो इसमें oxygen जूर चुका है तो oxygen जूर गया इसलिए उप्चैन अभी किरिया है ना और अप्चैन अभी किरिया किसे कहते हैं अप्चैन अभी किरिया है ना किसे कहते हैं सर तो यहां पे देखो कि पदार्थ में hydrogen की विर्धी या फिर oxygen का हरास होना तो इसमें आप देखिए क्या है तो इसमें आपको देखो उप्चैन अप्चैन दोनों हो रहा है दोनों पता चल जाएगा यहां पर गौर कीजिए कि यह hydrogen है और hydrogen के साथ यहां पर oxygen जूर चुका है hydrogen के साथ oxygen जूर चुका है तो मैंने क्या बोला किआगर oxygen की विर्धी यानि oxid came Kerry व्यूथी होती सुकूंसे अभी काहलाएगी है नहीं oxygen की विर्धी होती समय तो उपचेनि वी काहला जैसे यहां पर देख सकते हैं प्रदार्त है उपके नभी कीरिया है ना आप इसी में गौर खीजिए यहां पर और अक्रिघ कारीच ऑउक्साइड से यहां पर आप यहां से उफ्स geograph कर से उफ्सेजन घ्रात गया मतला सक्राश हो गई कमी हो गई तो औ으면 का ऑर ग्लास होना क्या कहलता है अप्चयन अभिकिरिया कहलाता है अप्चयन अभिकिरिया कहलाता है अभिकिरिया ठीक है यह आपने समझ लिया तो दोनों एक्स आईए अब किया करते हैं आगे बढ़ते हैं, तो ये आपने अप्चन अभी किरिया के बारे में समझ लिया, इसी का एक देखिए आपके बुक में इस टैप के दिये होंगे, अप्चन अफन के बारे में तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे यहां hydrogen अकेला था, एक मिनट, sorry, यहां पे color ले लेते हैं, hydrogen यहां पे अकेला था, इसमें क्या हुआ? ह2O हो गया, मतलब यहां पे देखिए oxygen इसमें जूर चुका है, तो oxygen का योग हो रहा है, इसलिए उप्चैन अभिक्रिया है, और यहां पे देखिए, यहां पे copper मे max जुरा था carbon dioxide में पर तो यहां जुरा था लेकिन यहां पर oxygen है नहीं तो यह हमारे पास कॉन अभी किरिया हो गया एक इसको रदाख में क्यांगे कुछ अन्हे उदारन यहां भी देख सकते हैं जैसे की कारवन यहां अकेला था इसमें आगे चलकर किया नहीं है है ना सौरी आगे बढ़ गया धोड़ा सा इसको मिटाते हैं यहां पर देखो है ना तो जीन्कि में सबस्राइब मतलत और आक सीजन का हरास आरा यहां पर कमी हो रही है तो आक सीजन का हरास होगा तो क्या होगा हमारे पास अफचे नभी किति दिया ठीक है आदी के संपर्क में आता है तब दहातु संचारित हो जाता है जैसे कि लोहा ले लीजिए है ना अब उसको वातावरन में रख दीजिए या पानी के पास रख दीजिए कहीं भी रख दीजिये ठीक है और उसमें पेंटूट नहीं कीजिए तो वो क्या होगा दीरे-दीरे ज़रं का ही उदारन है नोहापे जंगलना जंग सकते बिब्चाने के लिए रहे हैं या लगह C लड़कियां पाल पहंती है ना उनुदा हुझा ़ंध राज फाल मती जाती है समझ रहे ना तांबे पर हरी पर चड़ जाना तांबे के तार से अगर बिजली खीचेंगे ना पूल पर से जहां छिले होंगे ना उस पर देखना की हरी पर चड़ जाती हो इस पर ठीक है तो यह भी आपने देख ला विकृत गंधिता क्या है यह वसाय युक्त और लिए खाद सामगरी यानि जो खाने वाले आइटम्स होते हैं है ना उन सभी में वायू के संपर्क में आने पर क्या होता है उप्चैत हो जाता है वायू के संपर्क में ऑक्सिजन से वो किरिया करके उप्चैत हो जाता है जिसके करण स्वाद और गंद का परिवर्तन हो जाता अब खराब हो जाता है उसका वाद जैसे की कुरकुरे खाते हैं न और क्या बोलते हैं अलू कर फंदन कि वेफर केला लगक्तार तो यह सब खाते हैं ना टीके थैली में यूजित थैली में यह बरा जता है च्ल्दन गयस भाता ताकि जादा उसमें दीकहे है नहीं सोच लेता है तो अधी बात नहीं है उसके अंदर जो हावा भरता रहता है वो इसलिए भरता तकी यह लंबे समय तक चले अगर देखेगा उसमें से नाइट्रोजन गैस यानि हावा निकला हुआ है फूट गया कहीं से लिकेज हो गया पूर्पूर्ष हो गया मूंग दाल हो गया सब में तो यह आपने विक्रित गंधिता क्या रहता दो वसायुकत और तहलीए खाद सामगरी वायू के संपर्क में आने पर उपचेट हो जाता है जिसके कान स्वाद और गंद में परिवर्तन हो जाता है ठीक है यह आपने समझ लिए विक्रित गंदी था उसमा छेपी अभी किरिया सर की से कहते हैं है जीन अभी किरिया में उत्पाद की निर्मान के साथ साथ उस्मा का है ना उस्मा का प्राकिर्तिक गैस का दहन उस्मा का भी उतसर्जन होता है यानि उस्मा निकलता है है ना उसी को हम क्या कहते हैं उस्मा छेपी या जैसे प्राकिर्तिक गैस का दहन मिथेन का दहन करते हैं यानि मिथेन को ऑक्सिएन की उपस्तिती में नजल तो उत्पाद के साथ साथ उस्मा निकला है ना उत्पाद के साथ साथ क्या निकला मेरे सेर नहीं ललीपप तो उत्पाद के साथ साथ क्या निकला मेरे भाई तो यह आपने समझ लिया देख लिया कि उत्पाद के साथ साथ उस्मा का यहां पे निकला निकला हुआ है न तो वही बात है है ना definition को यह satisfied कर रहा है तो यह आपने समझ लिया को दिक्कत नहीं दिक्कत नेक्स्ट कॉस्टन उस्मा सोसी अभीकिर्या किसी कहते हैं तो जिन अभीकिर्या में अभीकारक को तोरने के लिए उस्मा परकास और उर्जा कि आसकता होतीं जैसे जिस heir this now की मदद से तोरा गया तो calcium oxide तथा carbon dioxide निकला हुआ है ठीक है तो यह भी उसमा सोसी अभी के लिए आपने समझ लिया next question अब कुछ बचा नहीं अब हम डायक चलेंगे page के प्रशन के जो आपके book में दिये गया है page के प्रशन उसको हम solve करेंगे तो जैसा कि देख सकते ऐसकी is page के प्रशन में total 3 प्रशन दिए गए है तीनों प्रशन को राप्ची के स्थाल में समझेंगे तो पहला प्रशन है वायू में जलाने से पहले मैगनिसियम रिवन को साफ क्यों किया जाता है यह question यहाँ पर देख सकते हैं लिखा गया है कि वायू में जलाने से पहले मैगनिसियम रिवन को साफ क्यों किया जाता है तो यह हमारे पास मैगनिसियम रिवन है और यह हमारे पास रेगमाल है यह से ह बचान की जंग हट जाता आता या पर पेंट्न चड़ान को आखिर जलाने से पहले हैं इसको जलाने से पहले हैं उसको जल है क्यों कि ut camagni s even max magnesium auction की परचटी तब परच जाती है जो magni say औक साइड उसको जलने में रो अवरोध पैदा करता है विरोध करता है कि नौ जले देबू है ना इसलिए मिस्तिरिया पकवर करके क्या करता है तो यहां पर लिखा उतर मैंने मैंगनीसियम रीवन की सता पर उपस्थित मैंगनीसियम औक साइड की सता को साफ करने के लिए दहन से पुर्वी जलाने से पुर्वी से रेगमाल से साफ किया जाता है तो मैंगनीसियम रीवन पर मैंगनीसियम औक साइड की परच जाती जो जलने में औरोध यानि बिरोध पै के प्रशन टू दूसरा प्रशन का ये पहला है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं जैसे दूसरे प्रशन में तीन प्रशन दिये गये थे हैं तीनों प्रशन को सॉल्व करेंगे तो यहां अरे क्यों बाई चल क्यों नहीं रहा हां तो दूसरा प्रशन का ये पहला प्रशन है उ उसी तरीके से आप देखेंगे यह तीसरा फ्रश्न है है ना तो सब को समझेंगे सबसे पहली बात है क्या कहता है निमलिखी तरह सानी कभी किरिया के लिए संतुलित समीकर लिखें संतूलिष समीखरन आप को लिखन आ यहां पे हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन यहां पे ऐसे लिखेंगा हाइड्रोजन गयस् के दो शनु होते हैं ना है रुदिन के दो लुए था है तो यह हमारे पास आ गया है ना अब इसको बैलेंस करेंगे यानि संतुलित करेंगे तो हाइड्रोजन यहां पर कितने है और यह गुरूप का तो एक गुरूप में बाट दो है ना अलग अलग गुरूप में अब यहां से क्या करेंगे साथ है यहां पर हाइड्रोजन कितने अकेला है और क्लोरिन कितने तो अकेला है तो क्या करेंगे एक गुरूप का तो एक गुरूप में बाट देंगे अब इसमें बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा हाइड्रोजन दूए यहां हाइड्रोजन एक है तो इसके लिए आप से multiply कर दो सर दो से multiply कर देंगे तो क्या होगा हमारे पास dwa कितना हो जाएगा दो हो जाएगा हमारे रूचो ऐसे करो है मिठा दिए हम ने यहां पर dhho आपर dhhood यहां पर 2 से multiply और फिर पर 이제 कम दो तो hydrogen हो गया 2 और chlorine भी यहां पर एकम दो सब यहां पर बराबर रहे hydrogen दो तो hydrogen भी दो, chlorine दो तो chlorine भी दो, यानि इसमें दो से multiply किए तब, तो ये हमारे पास संतुलिद समीकरन प्राप्थ हो गए है, next question, यहाँ पे barium chloride है, प्लस में aluminium sulfate है, अभिकिरिया करके barium sulfate बनाता है, और aluminium chloride बनाता है, तो हमें इसे संतुलिद करना है, तो सबसे पहले इसक किया होता है, सुत्र, AL2, ASO4 का halthritis, barium sulfate का क्या होता है, BASO4 होता है, aluminium chloride का सुत्र क्या होता है, ALCL3 होता है, और barium chloride है, यहाँ पर मैंने barium chloride نही लिखा कोई बात नहीं, तो यहाँ पर barium chloride, तो देख सकते BACL2 होता है, barium chloride, तो हम यहाँ पर लिखते BACL2, vamos Cl to, barium chloride, pub मुलिस प्रेंट में अलिमुनियम सल्फेट में तो यहाँ पे देख सकते Ayamal का हॉल थष ठीक है यह मैं ने कर लिख दिया अब रियक्शन करके क्या बाना ant ant वानर्ण तो देख सकते वीक्राइब करतो रहा है बेरियम सलफails तो भी ए एस ओक्रोफ बेरियम तुर्फिट आप चलहलेस में हंल्मॉनियम क्लॉराइड है तो ध यूअ मुड होता है तो नड है यूअ मोंड कॉर्म 的 अल्मॉनियम क्लॉराइड का बी शल्कां तो कहां सेुवा थO यूपर है है ना यहां से क्या करेंगे हम तो देखो चलो भाई इसको क्या करेंगे संतुलित करेंगे तो बेरियम कितने हैं भाई यहां पर बेरियम अकेला है तो एकेला रख दिये क्लोरीन कितने क्लोरीन यहां पर दो है तो दो रख दिये यह एक ग्रूप का तो एक ग्रूप का यहां पर एलिमूनियम कितना है एलिमूनियम यहां पर दो है तो दो कर देंगे अब एलिमूनियम दो रख दिया है अब यहां पर अकेला है तो सल्फर कितने हो जाएंगे सर सल्फर यहां पर एक से तीन में गुना करेंगे तो तीन हो जाएंगे अब यहां पर ऑक्सीजन कितने हैं औक्सिजन यहाँ पे चार है, चार से तिन में गुना कर देंगे, चार तिया इबारा, यह सब आता ही होगा, हमने यहाँ पे कर दिया, यह A गुरूप का A गुरूप कर दिये, अब इधर देखते हैं, बेरियम कितने हैं सर, बेरियम अकेला है, अकेला रख दिये, सलफर कितने है सर like hell aог citizen कितने चार तो चार यह ए ग्रूप का तो एक ग्रूप में बाठ दिया? अल्यमूनियम कितना है सर के लाह है और क्लॉरीन कितना है सर्क तो तीन है यह और चुंक का तौरीजक्जा और इसесको हूं क्या करेंगे तो हम क्या करते हैं सर देखिए क्या करेंगे सर देखिया कितना एक तोरीम Great Я tahun до है और यहां क्लोरिन है मिल नहीं रहा है तो चलो इसको छोड़ो पहले दुसरे कशन में लमुनियम दो है यहां यहां यह एक है तो बराबर करने के लिए इसमें 2 से multiply कर, 2 से 1 में गुणा करेंगे तो 2, 2 से 3 में गुणा करेंगे तो 6 हो जाएंगे, हाना, ये आ गया, अब देखो, Beream अखेला कलियम आखेला कलोरीं 2 है, और यहां पर कलोरीं 6 है, तो बराबर करने के लिए इसमें, इसमें, कितना से multiply can apply करना पड़ेगा 3 से तो 3 एकूं 3 हो जाएंगे संस्बाइब 3 हो जाएंगे हमने 6 कर दिया अद रैकिन करना हैं तो इसमें कुल आग कर दो 3 से 3 से मल्टिप्लाइ कर देंगे 3 एकूं 3 हो जाएंगे फिर तीन एक हम स्थक हो जैएंगे चाली पारा वी दिखेनी ऑक Wi-Fi यानि रॉक्सीजङण भी बारा हो गया ओक्सीजडरी क्या हो जाएगा रेर पारा हो सब देखाने नरॉच चारती बारा अब बराबर करके देखो कि चाहे बैरियम मिन देगे बैरियम में तीन है क्लोरिन 6 है तो क्लोरिन यहां पे 6 है चलो ठीक है ऐलिमुनियम यहां पे 2 है ऐलिमुनियम कितने 2 है तो यहां भी ऐलिमुनियम 2 है चलो बराबर है सलफर 3 है तो यहां भी सलफर 3 है बराबर है ऑक्सीजन 12 यहां भी देख सकते ऑक्सीजन 12 सब बराबर हो गया मतलब यह संतुल अब इसमें हमने कितना BASO4, है ना, barium sulphate में 3 से multiply किया, तो 3 लिखेंगे, L, CL3 है, तो aluminium chloride में 2 से multiply किया, तो 2 लिखेंगे, तो ये हमारे पास संतुलित हो गया, अब कोई दिक्कत? नहीं दिक्कत में भाई, तो आपने इसको समझ लिया, तीसरा हमारे पास है, sodium, Na, sodium, आप पलस में जल, मतलब H2O, ये जल हो गया, अब ही किरिया करके, sodium hydroxide, यानि NaOH, sodium hydroxide, आप पलस में hydrogen gas, मतलब H2, ये देता है, अब इसको हम संतुलित करेंगे, तो संतुलित करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? सोडियम यहाँ पे, ऐसे लिख लो, sodium, sodium कितने हैं? अकेला है, तो अकेला, ये एक ग्रूप का, एक ग्रूप में बाढ़ दिये, hydrogen कितना है, hydrogen यहाँ यहाँ पे दो है, और oxygen यहाँ पे एक है, तो ये एक ग्रूप का, तो एक ग्रूप में बाढ़ दिये, अब यहाँ पे, sodium क कितना है अकेला है तो अकेला ऑक्सिजन कितना है यहां पे अकेला है तो अल्ग कैना और है हाइड्रोजन कितना है यहां पर अकेला है तो अकेला यह मैंने कर दिया कोई लिकत नहीं दिकत यह एक गुरूप का तो एक गुरूप में बाट दिये हाइड्रोजन यहां पर दो है तो दो लो अब बराबर करो सोडियम अकेला है हाइड्रोजन दो तो यहाँ हाइड्रोजन एक है वैसे तो गुना करेंगे तो दो दो चार हो जाएगे अच्छा चलो कोई दिक्कत नहीं हम गुना कर देते हैं लो इसमें हम अगर दो से मल्टीपलाई कर दे है ना तो सोडियम यहाँ पे दो हो जाएंगे ऑक्सिजन यहाँ पे दो हो जाएंगे और हाइड्रोजन भी यहाँ पे दो हो जाएंगे बराबर करके देखो सोडियम एक है यहाँ सोडियम दो है इसमें दो से मल्टीपलाई कर दो दो दुनी, चार हो जाएंगे, फिर दो एकम दो हो जाएंगे, अब बराबर करके देखो, सोडियम दो, सोडियम दो है सर, है ना, हाइड्रोजन यहाँ पे चार, तो हाइड्रोजन यहाँ दूगो, और हाइड्रोजन यहाँ दो, दो दो चार, मतलब हाइड्रोजन भी बराब सब्सक्राइब तो जिसमें जितना से मल्टिप्लाई के लिगदे सोडियम में हमने 2 से मल्टिप्लाई किया ह सन तूब ह संतुलित हो गए अब कोई हववड खुजली परेसानी हुआ नहीं न चलिए अब क्या करते हैं सर आगे बढ़ेंगे और अगला कोश्चन जो है न वो हम देखेंगे ठीक है नेक्स्ट यहाँ पे तीसरा प्रशन क्या कहता है सर निमलिखित अभिकिरियाओं के लिए उनकी अवस्था के संकेतों के स संतुलित रासानिक समीकर्ण लिखिए संतुलित रासानिक समीकर्ण यह पहला प्रशन है और यह दूसरा प्रशन है चलिए दोनों को सॉल्व करते हैं तो पहला प्रशन को सॉल्व करते हैं यह क्या कहता है जल में बेरियम क्लोराइड तथा सोडियम सलफेट के विलियन क्लॉराइट यानि बी ए ऐ सी एल टू बेडियं क्लॉराइड जल में है तो जल में है यह एकवस होगा जलिए विलियन तो एकीव एकुएस अवस्थ दर्सा दिया हां घ्रीय घ्रलरे तथा तथा क्या सोडियम सल्फेट मतलब एन एटू एस ओफॉर सोडियम सल्फेट है ना तो यह भी क्या है हमारे पास जल में ही है तो यह भी एक्वस होगा यानि जल यह विलियन होगा तो मैंने लख दिया तो सोडियम सल्फेट के विलियन अभी किरिया करके अभी किरिया करके कर का Willian sodium chloride यानि nA-Cl sodium chloride यह भी किया है विलियन तो यह भी एक जलीय विलियन आधि स्था में हमारे पास है aques हना आप फल्रास में sodium chloride तथा और घुलन सील barium sulphate और भुन सील बेरियम sulphate यानि बी ऐय सोफोर बैरियम Auram अगुलंसील है मतलब सॉलिड है इसके लिए हम एस लगा देंगे यह मैंने कर दिया कोई दिकत नहीं दिकत यह मैंने ला दिया अब यहां से क्या करेंगे सर इसको तो मैंने लिख दिया अब इसको संतुलित कर देंगे तो चलो संतुलित कर देते हैं यहां पर बेरियम कितने ह क्लोरीन कितने है यहां पर दो है यह एक ग्रूप का है तो एक ग्रूप में हमने बाट दिया अब यहां से क्या करेंगे सोडियम यहाँ पर देखो सोडियम कितने है दो है सल्फर कितने है एक है और ऑक्सीजन कितने है चार है यह मैंने एक गुरूप का है तो एक गुरूप में बाट दिये और यहाँ पर लो क्या करेंगे इस गुरूप में देखो यहाँ पर सोडियम कितने है सर अकेला है क्लोरीन कितने है अकेला है एक गुरूप का है तो एक गुरूप में बाट देंगे बेरियम कितने है सर अकेला है सलफर कितने है सर अकेला है और ऑक्सियन कितने है सर चार है यह एक गुरूप का है तो एक गुरूप में बाट देंगे ठीक है यह मैंने रख दिया अब ब्रावर को भश यहां है तू से मल्टिप्लाई कर दो सर दों से मल्टिप्लाई कर देंगे तो यहलं यह भी हमारे पास 2 हो जाएंगे अब देखो क्लॉरिन दो हो गया तो इधर दो हाँ ठीक है oxygen 4 तो oxygen 4 है बेरियम एक तो यहां बेरियम एक तो सब कुछ बराबर हो गया अब यहां पर कोई चीज करने की जरूरत नहीं है तो हमने n a c l में 2 से multiply किया है तो हम यहां पर 2 लिख देंगे को दिकत नहीं दिकत तो यह संतुलित हो गया सब कुछ बराबर हो गया तो यह मैंने कर दिया मेरे भाई अब यहां पर दूसरा प्रश्ण देखते हैं दूसरा प्रश्ण सोडियम काता है हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड सबसे पहले लिख लो सर, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो एन ए ओ ए सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, है ना, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलियन, जल में, जल में, अपलस, सोडियम हाइड्रोक्लोरीक अमल क लिए फिर यह जल में से अभी किरिया करके अभी किरिया करके sodium chloride मतलब NACL sodium chloride तो जल में से अभी किरिया करके sodium chloride यानि NACL sodium chloride का willion तथा जल बनाते हैं deal chloride का willion तथा जल बनाते हैं ना जल बनाते हैin Sudium chloride ये भी हमारे पास क्या है aqueous है ये Willion है और जल क्या बनाते हैं सोडिम chloride का willion तथा जल बनाते है यानी plugins में H2O १ act टू उ-व जल बनाती है यह दिक्वीड है ये मैं चलो सोडियम यहां पे अकेला है तो अकेला ऑक्सिजन यहां पे एक है तो हाइड्रोजन यहां पे एक है एक गुरूप का है तो एक गुरूप में बाट देंगे है एक है एक गुरूप का है तो एक गुरूप का है तो एक गुरूप में बाट देंगे हाइड्रोजन यहां पे दो ऑक्सिजन यहां पे एक है न एक गुरूप का है तो एक गुरूप में बाट देंगे मूझन म dönus به अब यहां से क्या कर सकते हैं कि स्जोडियाम स्टीयम ज़एक ऐसे है इसने हम दो से मल्टेप्लाई कर देंगे तो यह हो जाएगा दो यह भी दो हो जएगा यह भी दो हो जाएंगे आब देखों किस अपर दो हो गाल शूरीक यहां पर दू प्लरीन यहां पर 2 अब बरावर कर के देखो सोडियम दो तो सोडियम दो है одно लिए ह्प्रद के इसमें क्या करेंगे दो से मुट़्ीप्लाइब कर देढना क्षार हो जाएंगे अभुबि проб होता है सोडियम यहां दो सोडियम यहां पे दो हो गया ऑक्सीजन यहां पे दो है तो ऑक्सीजन भी यहां पे दो हो गया ठीक है हाइड्रोजन यहां दो है ता हाइड्रोजन यहां पे चार है ता हाइड्रोजन यहां दो है ना हाइड्रोजन यहां पे दो है और यहां पे करेंगे तो दो एकम दो अब बराबर करके देखो सोडियम दो है सोडियम दो है ठीक है ऑक्सीजन दो है तो यहां पे ऑक्सीजन दो है बराबर है हाइड्रोजन दो और यहां पे हाइड्रोजन दो दो चार तो यहां हाइड्रोजन चार है बराबर है ठीक है क्लोरीन यहां पे किया तो लिख दिया उसके बाद sodium chloride में हमने 2 से multiply किया तो यहां पे 2 लिख दिया है ना और h2 यानि जल में 2 से multiply किया तो 2 लिख दिया ये मैंने clear कर दिया को शिक्कत नहीं ना आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पे देखो कहता है किसी किसी पदार्थ एक्स के विलियन यहां पर क्या कहता है किसी पदार्थ एक्स के विलियन है ना किसी पदार्थ एक्स के विलियन का उपयोग सफेदी करने के लिए होता है तो पदार्थ एक्स का नाम तथा इसका सुत्र बताई इस पदार्थ एक्स का नाम क्या है तो पहला का आपको क्या बताना है नाम इस पदार्थ एक्स का नाम क्या है और इसका सुत्र क्या है है ना तो हम दोनों लिखेंगे देखो तो एक्स के विलियन का उपियोग सफेदी करने के लिए किया जाता है तो कैल्सियम ऑक्साइड होगा क्या हो जागा सर जी कैल्सियम ऑक्साइड न है हमारे पास हो गया calcium oxide और सुत्र क्या होगा सर तो सी ए ए ओ calcium oxide अब यहां पर कोई दिकत नहीं न दिकत और calcium oxide को यह हम क्या कहते हैं बिना बूजहा हुआ हुआ चूना बूजहा हुआ चूना बूजहा पर क्या करना है सर दूसरा में कहता है कि ऊपर यानि एक में लिखे पदार्त X की जल के साथ अभी किरिया कराओ मतलब पदार्त ऊपर जो हमारे पास जो पदार्त है उसको जल के साथ अभी किरिया करना है तो उपर कौन सा पदार्त है कैल्सियम ऑक्साइड है तो यहां दूसर सी ए ओ एच का हॉल्ट वाइज कैल्सियम हाइड्रोकसाइड देगा है तो यह हो गया हमारे पास और कैल्सियम हाइड्रोकसाइड क्या होता है बुझा हुआ चुना होता है वह बीना बुझा हुआ चुना और यह होता है बुझा हुआ चुना तो हम यहां पर लिग देते हैं दूसरा प्रश्ण क्रिया कलाप एक साथ में एक प्रखनली में एक अत्रित गैस की मात्रा दूसरी से दुगुनी क्यों है उस गैस का नाम बताई है ना आंसर मैंने लिखा कि दर्वमान सरंडचन के अनुसार जब जल के दो अनु जल के दो अनु अप घटित होते हैं तब ऑक्सीजन गैस का एक अनु उत्पन होता है है ना अता उत्पन हुई हाइड्रोजन की मात्रा ऑक्सीजन की मात्रा से दुगुनी होती है अता एक प्रखनली में हाइड्रोजन गैस की मात्रा दो गुनी है ठीक है क्लियर आगे बढ़ते हैं अब अगला प्रशन आता है कि ज तो बिलियन का रंग क्यों बदल जाता है तो यहां पर उत्तर मैंने लिखा जब लोहे की कील को कॉपर सलफेट के विलियन में कॉपर सलफेट के विलियन में डुबोया जाता है तो विलियन का रंग नीले यानि पहले नीला होता है तो कॉपर सलफेट के विलियन का रंग नीले से बदल कर वो क्या हो जाता है हरा हो जाता है क्या हो जाता है हरा हो जाता है ऐसा क्यों क्योंक क्रियासिल है है ना तो सक्रिय भी कह सकते है या कॉपर सलफेट के घोल में कॉपर सलफेट के घोल में कॉपर को विस्थापित करने की छमता रखता है तथा आयरन सलफेट विलियर बना देता है यह इसका कारण है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह फेरा से बोले तो लोहा है और ये copper sulfit के wealier है तो लोहा जाधा किरियासील है इसलिए copper sulfit के wealier में से copper को विस्थापित कर देगा कहेगा maarpit के भाग तो copper को विस्थापित कर देगा मतला अलग कर देगा तो यह हो जागा फेर math and apply to your competition यहाँ पर देख सकते फेर इसलिए वो नीले से क्या हो जाता है हरा हो जाता है किलियर यह आपने बेहतरीन तरीके से समझ लिया अब क्या करेंगे सर है ना आगे हम देखेंगे सर है ना आगे बढ़ते हैं दूसरा यहाँ पर क्या कहता है सर यहां पर कहता है क्रिया कलाप एक दसमलब एक जीरो से विविन द्वीवी स्थापन अभी क्रिया का एक उदाहरन दीजिए यहां पर कहता है द्वीवी स्थापन अभी क्रिया का एक उदाहरन दीजिए हना देखिए पहला द्वीवी स्थापन अभी क्रिया में किरिया कलाप एक दसने एक जिरो कर रहा था तो किरिया कलाप एक दसने एक जिरो है इसमें देखिए एक प्रखनली लीजिए उसमें तीन एमेल sodium sulphate का wilion लेजिए तो एक प्रखनली यह है पहला उपर बला और इसमें sodium sulphate का wilion लेना तो sodium sulphate मतलब Na2SO4 यह sodium sulphate का हमने wilion लिया को दिकत नहीं दिकत तो sodium sulphate का wilion ले लिया पहला point हमने कर दिया दूसरा point कहता है एक अन्य प्रखनली में 3 ml प्रकुनलिय में क्या लेना है आपको बेरियम क्लोराइड लेना बि-ए ची एलट्व बेरियम क्लोराइड ले लिया अब कहता अगला पॉ초्ट कि दोनों विलियन को चितर एक दसल नॉम मिला लीजी और आपने क्या देखा मतलब इन दोनों को क्या न चितर नॉम तो दोनों को क्या कर देना मिला लेना है यानि सोडियम सलफेट को और बेलियम क्लोराइड को इन दोनों को आपस में क्या कर लेना है मिला लेना है तो जब मिलाएंगे तो क्या बनेगा तो चीत्र के हसाब से देखिए मिलाएंगे तो बेरियम सलफेट बनेगा तदा सोडियम क chloride the sodium sulphate और पलस बेरियम chloride है जब दोनों को मिलाएंगे जब दोनों को मिलाएंगे तो अभी किरिया करके देख क्या देगा बेरियम sulphate यानि बी ए एस ओ फोर बेरियम sulphate आप पलस में क्या देगा sodium chloride मतलब na cl कि टू देगा sodium chloride तो यह आपने दे दिया कोई दिक्कत नहीं दिक्कत अना यह आगया हमारे पास अब यहाँ पे आपने देख लिया अब यहां से क्या कर सकते सको बाइलेंस करना चाहते हैं तो बाइलेंस भी कर सकते हैं इसमें कोई दिक्त नहीं है मेरे भाई ठीक है संतुलित कर देना आप लोग के लिए हम छोड़ रहे हैं क्लियर अब आगे देखते हैं अब यहां से हम क्या करेंगे सर वही चीज है जो चीज मैंने यहां पर समझा वही चीज यहां पर देखिए यह चीज सोडियम सल्फिट था देखिए यहां पर भी सोडियम सल्फिट है ठीक है बसरते हैं यहां पर दो नजर आ रहा है क्या है यह बाइलेंस करके रखा आप यहां पे जैसे दो रख देंगे तो यह बाइलेंस हो जाएगा यहां पे रख देंगा तो ठीक है तो वही चीज यहां पे है यहां पे भी वही चीज था है ना क्वेश्चन वही है यह सॉलूसन है तो वैसे भी हमने लिख दिया और यहां भी मैंने लिख दिया आपके भूक में था अब यहां पे देखो निमलिकित अभी किरियाओं में उपचाईत तथा अपचाईत पदार्थों की पहचान की लिए है ना तो जहां पे उपचैन होगा सबसे पहली बात है ऑक्सीजन का अगर योग होता है या फिर हाइड्रोजन का त्याग होता है तो हम क्या कहते हैं कि यहां पे उपचैन अभी किरिया है यदि ऑक्सीजन का वियोग होगा मतलब त्याग होगा त्याग होगा और हाइड्रोजन का योग होगा योग होगा तो हम क्या कहते हैं कि अपचैन अभी किरिया है अपचैन अभी किरिया है तो यहां पे कहता है क्या है निम लिखित अभी किरिया में उपचाई तथा अपचाईत पदार्थों की पहचान करनी है कोई दिक्कत नहीं यह फोर लगा है ना यह सब संतुलित करके रखा पहले हम सोडियम लिखे लेंगे हमने यहां पे सोडियम लिखा पलस पे देखिए गौर से क्या देखेंगे जैसे कि सोडियम यहां पे अकेला है और आगे चल करके सोडियम में ऑक्सीजन जूर गया है तो यहां पे ऑक्सीजन जूर चुका है है ना जूर चुका है अपचैत और उपचैत बताना है तो यहां पे देखो ऑक्सीजन जूर चुका ह तो ऑक्सीजन का जूरना मतलब योग तो ऑक्सीजन का योग क्या कहलाता है तो यहां पर देखिए ऑक्सीजन किसमें जूरा है सोडियम में जूरा है इसका मतलब सोडियम का क्या हो रहा है उप्चैन हो रहा है सोडियम का क्या हो रहा है उप्चैन हो रहा है तो हम यहां पर ल हो रहा है अक्सेडिय hosted मिज्व रहा सवाल इसका हूं का उपचयन हो रहा है मतलब इसे हम लिख सकते हैं कि की एक चीप हो रहा है ठीके अब इसी चीज को इसी चीज को अगर ऐसे लिखे मैंने पहले लिख दिया मालो की एन एट वot सोडियम उकसाईड लिखि दिया आब बाद में लिखा मैंने सोडियम है नवार पालस में आक poser यह लिखा तो यहां पे गोड़ से देखिए सोडियम यहां oxygen जुरा था लेकिन आगेचाघर करके यहां पर अक्सिजन अलग हो गया है अक्सिजन क्या हो गया अलग हो गया है है ना तो ऑक्सिजन का यहां पर क्या हो रहा है वियोग हो रहा है यानि त्याग हो रहा है तो त्याग हो रहा है तो क्या हो जाएंगे अप्चेन तो यहां पर ऑक्सिजन का क्या हो रहा है अप्चेन हो रहा ह अपचैत लिख सकते हैं अपचैत ठीक है अपचैत हो रहा है तो यह आपने समझ लिया कोई दिक्कत नहीं दिक्कत मेरे भाई चलो आपने यह समझ लिया अब क्या करेंगे सर अब इसको देखेंगे दूसरे वाले को तो दूसरा का आप देखिये धियान से पहले इसका हम समी करनी साइड लिख देते हैं चलो कॉपर ऑकसाईड है कॉपर ऑकसाईड अपलस में हाइडरोजन गैस है हाइडरोजन गैस है तीर के निसान यहाँ पे कौपर है अब पलस में H2O यानी जल है यह मैंने लिख दिया अब यहाँ से क्या करेंगे सर इसमें देखेंगे किसका उपचैत हो रहा है किसका अपचैत हो रहा है क्लियर तो देख लें अब यहाँ पे देखिए यहाँ हाइड्रोजन अकेला था क्या था हाइड्रोजन यहाँ पे अकेला था तो हाइड्रोजन में क्या हो गया ऑक्सीजन का जूर गया है हाइड्रोजन में ऑक्सीजन जूर जुका है तो ऑक्सीजन का योग हो रहा है मतलब जैना भी किरिया है ता हाइडोजन में जुराई इसका मतलब यह हुआ कि हाइडोजन का क्या हो गया उप-चैना या निग लिख सकते हैं ओप चैट अउप्काइद किलियर है आप यहां पर देखिए कॉपर ऑकशाइड यह पे झुरना द आलेकिन बाद में किया हुआ सबैस में क्या हुआ इस मेंbak उप्सीज्जन का हरृत कर द गया इस आपसगन नहिंग कोपर ऑक किसमें से हटा है तो ऑक्सिजन इसमें हटा है कौपर से किसे कौपर से तो कौपर का यहां पर क्या हो रहा है अपचाईत हो रहा है अपचाईत अपचाईत हो रहा है किलियर तो आपने इस प्रशन को बेहतरीन तरीके से समझ लिया आगे बढ़ते हैं आगे कुछ नहीं है रा की प्रशन हमने करा दिया है ना अब बच गए सर आपके अभ्यास की प्रश्न तो अभ्यास के प्रश्न मैंने करा दिया है लिंक description box में मिलेगा वहां से आप लोग करके देख सकते हैं मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाई ठीक है टेक क्यार लब यू